सवालों की गठरी। मन में हमेशा कई सवाल घुमड़ते रहते थे। बचपन से सवालों की गठरी में जवाबों की तलाश रहती। अम्मा से कई सवाल पूछते रहते, तर्क उठते। अम्मा कहती, भैया के होने पर महीनों सोहर गाया गया था। महले मोहल्ले भर में लड्डू बंटवाया गया था। पापा ने बंदूक छुड़ाई। हम कहते, अम्मा मेरे होने पर क्या सोहर गाया गया, क्या लड्डू बटाया गया? मौन हो जाती थी अम्मा, शून्य हो जाती थी अम्मा। चुपके से कानों में आई ये बात, जब हम पैदा हुए माँ रोई उस रात। अफसोस हो गया होने पर, रोना आया माँ के रोने पर। पर परवरिश में कोई कमी ना थी, भैया से ज़्यादा लाडली थी। पापा तो कहते हमारी शान है बेटियाँ, हमारे घर की लक्ष्मी है बेटियाँ। पर बेटी बेटे का भेद कभी खत्म ना होता है। आज भी बेटी होने पर थाली क्यों ना बजाते, क्यों ना लड्डू कोई बंटवाते, क्यों ना ढोलक कोई बजाते हैं। अगर तीसरी बेटी हो तो अफसोस जताते हैं। हम नए युग का झूठा डंका बस यूँ ही बजाते हैं, हम यूँ ही बजाते हैं, हम यूँ ही बजाते हैं। और हकीकत तो ये है कि लड़की और लड़की में कोई भेद नहीं होना चाहिए। आज हमारा समाज किधर जा रहा है, आँख खोल के जागरूक होने की ज़रूरत है। एक समाज की हकीकत शिप्रा जी द्वारा रचित बहुत खूबसूरत, मन को मोह लेने वाली।